कहते हैं जीवन और मृत्यु की डोर भगवान के हाथों में होती है। कहा जाता है कि जिस मोड़ पर मौत अपना शिकंजा कस ले, कहा नहीं जा सकता। ऐसा ही एक वाकया nagpur से बैतूल इलाज कर लौट रहे युवक के साथ घटित हुआ और हित ज्योति फाउंडेशन के पदाधिकारी तथा सावनेर थाने के थानेदार सहित सभी कर्मियों ने मदद कर मानवता अभी भी जिंदा है इसकी मिसाल पेश की। प्राप्त जानकारी के अनुसार सुहागपुर जिला बैतूल मध्य प्रदेश निवासी युवक देवीदास बिंदु गड़ेकर, जो कैंसर से ग्रसित होने से उनका इलाज हेडगेवार कैंसर अस्पताल nagpur में जारी था, वह शायद इलाज हेतु सुहागपुर से nagpur आया हुआ था और इलाज कराकर आज दिनांक 23 जून को वापस अपने गांव केएल मालवी ट्रेवल्स की बस क्रमांक M P forty eight P seven eight six zero से वापस लौट रहा था कि अचानक सावनेर के करीब बस कंडक्टर को देवीदास के मुंह से खून निकलता हुआ नजर आया तो उसने देवीदास से हालचाल जानना चाहा, लेकिन उसने कोई जवाब न देता देख बस में हड़कंप मच गई। घटना की गंभीरता जानकर बस में बैठे किसी मुसाफिर ने समाजसेवी तथा हितज्योति फाउंडेशन के संस्थापक अध्यक्ष हितेश बंसोड को देने पर उन्होंने इस घटना से थानेदार को अवगत कराकर अपनी एम्बुलेंस लेकर घटनास्थल रवाना हुए। साथ ही थानेदार मारुति मुड़ुक भी दलबल के साथ घटनास्थल पहुंचे। घटनास्थल पहुंचकर मृतक देवीदास को लेकर ग्रामीण स्वास्थ्य प्रशिक्षण केंद्र सावनेर पहुंचकर स्वास्थ्य केंद्र के डॉक्टरों ने जांच कर उसे मृत घोषित किया। मृतक के पास उपलब्ध कागज की जांच कर उसके परिवार को उक्त अनहोनी घटना की जानकारी देकर यथासंभव मदद करने का भरोसा दिलाया और मृतक के परिजनों के आते ही मृतक के शव उनके पैतृक गांव में पहुंचाने में मदद और आर्थिक सहयोग कर मानवता का परिचय देते हुए जहां थानेदार मारुति मुड़ुक ने पुलिस भी आखिर इंसान है तो हित ज्योति के हितेश बंसोड ने सच्चा समाजसेवी क्या होता है यह सिद्ध करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। वो भी तब जब कैंसर जैसी जानलेवा बीमारी से अपने भी दूर हो जाते हैं। इस भय से इस जानलेवा बीमारी की चपेट में हम न आ जाए, ऐसे हर कठिन कसौटी पर खरी उतरती हित ज्योति फाउंडेशन की सच्ची समाज सेवा देख अनायास ही निकल जाता है, मानवता अभी भी जिंदा है। INBCN NEWS के लिए संवाददाता किशोर ढुंडेले की रिपोर्ट।